पिट्टो, उड़ जा, पढ़ाई कर, सोने दो, उड़ जा, पढ़ाई कर, A for apple, B for chappal, C for kela, क्या पढ़ रहा है, क्या पढ़ रहा है, हाँ? फिर से सो गया? नास पिटा, पढ़ाई कर, अब तो सुन भी नहीं रहा, सुनते हो, बिट्टो पढ़ाई नहीं कर रहा है, तो मैं क्या करूँ, है? पढ़ाओ इसको, मैं खाना बना रही हूँ, आहा, पढ़ाता हूँ, चल बेटा, आज मैं तुझे पढ़ाता हूँ, आप पढ़ाओगे? चप, चलिए बता, जीने के लिए क्या जरूरी है, क्या जरूरी है, क्या जरूरी है, आप ही बता दो, जीने के लिए, रोटी, कपड़ा, मकान, बहुत जरूरी है, मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ, और तुझा सो रहा है, पापा, मैं आक बन करके पढ़ रहा था, हाँ तो बता, जीने के लिए क्या जरूरी है, अभी तो मैंने बताया, बता, यहाँ याद आया, जीने के लिए बगल के घर की काजल और सामने महले की प्रियंका और आपके दोस्त सरमा अंकल की लड़की बहुत जरूरी है पड़ाई पर ध्यान नहीं है लड़कियों में ध्यान है पापा अब पड़ाई करूँगा अब मैं पड़ाई करूँगा पढ़ाई करेगा मत मारो अब मैं पढ़ाई करूँगा मैं आज के बाद बीडी भी नहीं प्यूँगा मैं गुटखा भी नहीं खाऊंगा मैं अपने दोस्तों के साथ देशी दारू भी नहीं प्यूँगा इसका मतलब तु बीडी पीता है गुटखा खाता है दोस्तों के साथ देशी दारू पीता है चल मुर्गा बन बन पहले आप बनो मुर्गा मैं क्यों मुर्गा बनू? मैं क्यों बनू? जैसे इंसान का बाप इंसान होता है वैसे ही मुर्गे का बाप मुर्गा मत मारो, इतना मत मारो आप अपना काम करो, मैं पढ़ाई कर लूँगा पहले A, B, C, D सुना हाँ, क्या सुना? अरे A, B, C, D सुना A, B, C, D और सुना साब बढ़िया आप सुनाओ, लॉकडाउन में कैसी कट रही है? कितनी जोड से मारा पुस्पा, ए पुस्पा ये पढ़ाई नहीं कर रहा है तो, पढ़ाई क्यों नहीं कर रहा है? भूख लगी है तुझे आज खाना नहीं मिलेगा दिन भर भूखा रहेगा तब तेरे होस्ट ठिकाने आएंगे पापा, आप भूथ हो भूथ? अरे नहीं नहीं भूथ नहीं हो तो आपने इस चुडेल से साधी क्यों की नास पीटे फाल तू बाता करता है अपनी मा को चुडेल बोलता है रुक तू मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है मैं इस दुनिया से जा रहा हूँ मेरे बेटे को क्या हुआ मेरे बेटे को क्या हुआ मेरा बेटा मेरे बेटे को क्या हुआ तुझे क्या हुआ बेटा बोल बोल क्या हुआ तुझो कहेगा मैं वो करूँगी बस तुठीक हो जा मुझे बिरियानी खानी है और फिर आराम से सोना है हाँ हाँ, अभी बिरियानी बना के लाती हूँ तु बिरियानी खा के आराम से सो जाना उठाए आँ से, मेरे बेटे को परिशान मत करना, बता रही हूँ क्या